मदुमक्ही के लिए यहां चोटा सा होल है जिसे मदुमक्ही रती है अंदर तो अभी मुझे रीजन समझ में आ रहा है कि प्रीटी यहां पर क्यों लेकर आई बहुत ही डिफेंट कॉंसेप्ट है यहां पर देख लो जार जार भी समय फजगे थोड़ी बहुत कला आपको आती नहीं है रेंज करके बड़े प्यार से आप इतनी अच्छी मड़ का हाउस मना सकते हों यहां पर हर चीज बिलकुल नैच्छल तरीके से मनाए गई यह दिवार देख रहे हैं पूरी आप कि ओम सूराय नमाद अगर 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 अब्सक्राइब करते हैं तो बहुत रिलेक्सिंग डे निकलता है हमारा कई लोग घरों में भी पानी की योग ज़र्नल लगा आज चल तो हमारे पास तक नेच्छल ज़र्नल ब्लकु गरे पास में है तो मैंने के चल्ड़ नदी के किनारे बैटके कुछ पर मेडिटेशन कर ली जाए तो मैं आगे वो नदी के मोहने पर बैठके यहां पर पानी के अवास सुनके बहुत रेक्सिंग लग रहा हुआ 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 है तो भाई प्रीति का है प्रीति घर पर यह अभी और मैं सुबह गर से निगल गया हूँ लंबी वॉक के लिए और प्रीति में को ढून रही होगी प्रीति को बदा के नहीं आया हुआ है चले हुआ गर की ओर इससे पहले प्रीति हमें डोड़ती रहे है कि अब नदी तो रहेगी नीच्छे ब्रेट पकोड़ा बच्पन में हर बच्चे का फेवरेट खाना हुआ करता था आज कल शायद कम होता है पर लबे गंगा के है बच्पन नहीं बड़ों का भी सबका फेवरेट रहता है और खासकर कि जब लोग पाड़ों में घुमने आते हैं ना तो सबसे पहले ब्रेट प देखा भाहि देख्टे है बड़ों समुसा ब्रेंट पकोड़ा मिलना चाहिए सुवह पना पाड़ों में गारणे ब्रेंट पकोड़ों में हमी ब्रेंट पकोड़ा और पालक अलू का पकोड़ा थे घ्रत एक मिर्चा का अच्छव ten वा सबकेट हैं युआ सब आ चाहती से मैं कर रोज भाग जाता है तो आज मैं इसको छोड़ के भागता हूं तो मैं चला के नदी की तरफ नुश्का नुश्कर कैसे हैं पेड लगा रहे हैं कि लोगी पालक के पोगोरी भागे हैं और मिर्च के पोगोरी भी है तो आज काफी काम हो गया भाहर का चार पुलम के लगे हैं तो आज मैंने दो लगाएं और दो किसने लगाया थे प्लम के वादा कोई आया था कभी हमारे कोफी क्रेडिट दे दिया करो सारा क्रेडिट दे रहा है जाएगी इसके अंदर यह हमारे अडू का पेड़ कौन सी वरैटी के भी बिताओ यह रजू नहीं जून में आता है बहुत ही मीठा होता है लाल रंका होता है और खाने में सबसे टेस्टी लखता मेरे को थोड़ा मीठा खटा टेस्ट आता इसका फल तो यह देते हैं गर्म जाएगी जाएगी पर बहार नहीं निकल सकते हैं बोड़े दुनोबात इस रजाए में तो पैर मेलेट के अराम से यह फुपट बहाता हुँ अभी इसले मेने दिल नहीं करता है निकलने का बहर के काम है आज आज ख़ड़े जुत ज़ते जड़ा ते ज़ते ज़ते हैं इन बाबू सेवा करेंगे तो मेरा देलेगा अभी आपने दोनों पेर वाउम सोक्स के डोनों पेर गुम कर दी हैं मैं क्या करो बताओ अब मैं ढूंडती हूरू जुप जो दूसरा पेर पतानी साब जी ने कहां गेर दी है दल्दी होगी कि मैं अज यहां लेट जया रहां तो अज आप लेटे वे अच्छे नहीं लग रहे ते दिन वेटे उपर छोड़ दी हो मैं एक बर चेक कर क्या आती हूं पर नहीं करते हूं मुझे लगता है इनोंने यह सौक्स उपर छोड़ दी होगी तो चेक करते हैं भई लाइड भी नहीं आज अज पर दो नहीं छोड़ कि वहीं आपने अला गलब तलर की पैड़ को भी आज अनुखा काम हो रहा है एक जड़ा वहीं इस रंग की है तो फाइनली प्रित्ती ने में रुको भी रजैसे निकलवाई दी है बरसात का प्रोसा नहीं है कि अजड़ी नाम लिए बंडे का लेले क्या तिक्कता है अपको तो नाम ही ऐसा है दुनिया लेती है नहीं लोगे तो फिर मता किसे लगेगा भाई अफिर किने चार्देथ कहां वहा इस विश साफ हो गया मारी गड़ी साफ हूं बहार से अंधर से गरीबर आपने कि आपको तो तली बोलनी चुदू होगी तरी आपसे जिता है कि आपके जो चलो जिना नीचे देखें जिना प्रिती कह रही है ऐसे कुछ दिग गया है देख लें क्या दिखाना इसको आव जी करपया साफ धानी पूरवक चलें यहां पाला वबर्फ अच्छादित शित्र है जा नीचे लो बढ़ी है आयादाने सबस्कृआ अबेदक्तों पड़ोल अब सॐझतों और सब्सक्वाइब की लिपाई saturánt आप मुटेम नाग उठesव डाएओ जो पतले पतले निया होती है जैसे प्लम की होती है अलु बॉखारे की प्रिम्भी यह तो अभी मुझे रिजन समझ में आ रहा है कि प्रिति यहां पर क्यों लेकर आई बहुत ही different concept है यहां पर इसे घर बनाया है यहां पर तो आप देखो होगे कि बिलकुल यह जो घर है natural है मट का इनक पर लेप रखा है पर में बात के जैसे मैंने बताने हैं हमेशा जो पाड़ों में घर होते हैं जातल जो परण्य घर है वह पथथर के बने होते हैं पथर की पर थे उसमें 18ैंग की दिवार होती है पर इन घरों में कोई पत्थर ने लगा हुआ इन घरों के जो स्ट्रक्चिर है जो इनकी बोन्स है वो सारी सरफ लकडी है इस तरीके से इन्होंने टिक्स को अरेंज करके और बीच में मिट्टी चिपकाके मड का प्लास्टा कर रखा है जिससे आपका जो एक तो यह होगा कि हीट इंड कोल अरी शीशा बहुत अच्छा लग रहा है इसी में घाड़ दी आपने यह बड़ा प्यारा लगा मुझे शीशा वही घास डालके मोटी मोटी बाच की लकडियों से बीच में जोड दे रखा है और पाल डाल डाल दिया होगा ना ओजार ओजार भी इसमें फचल पड़ गे ने आता है पाने विरांगा ने आता है थोड़ी बहुत कला आपको आती है तो आपको किसी मिस्तरी की जूरूत नहीं है और अपको आपको टाइम भी हो तो यह आसपास के जो रिसोर्सेस होते हैं जो हमारे पाहड़े में सब कुछ होता है उसमें डंडियां छोटी-छोटी जो कटिंग होती है उसके बाद लखड़ से जो पकड़ है ज्यादा अच्छी आ जाती है तो सरफ एक घर नहीं है इन्होंने बहुत सारे घर सटप किये हुए इन फैमिली ने बिलकुल नेच्रल तरीके से घर बने हुए आप देख सकते हैं उदर मुहाबी नीच्चे कुछ चिन्नों ने छोटा से पत्थरों को चाटक पर रख़ा है यह कितना बड़ी अमना रख़ा है लकड़ी का सेड़े पर देखा देवादे की लकड़ी और उधर देखो लास में पत्थर की यहां पर कितनी लीदें पड़ी है खाद की खाद वो कहते हैं कुद्रत इंसान को सब कुछ देता है अगर उसको यूज़ करना आना चाहिए हाँ पर हार चीज बिलकुल नैचुल तरीके से बनाएगा यह दिवार देख रहें पूरी आप यह लगड़ी फसा फसा के फसा फसा के मैं भी सीख रहा हूं अंदर से मिटी ले भी ताकि बिलकुल मिटी स्ट्रॉंग रहे तो गर्मी की गर्मी सर्दी में भी गर्मी नहीं पर तुसी कमरें बनाएगी पीछे थोड़ा सा पत्थर की दिवार देदी इन्होंने पर यह सोचो कि यह काम करने में मज़ा कितना आता है पर जब नेच्रुल तरीके से नेच्रुल जगा पे रहो गे तो उसका एफेक्ट अलग ही होता है हम पूरी तरीके से इस जगां पर पर फिर भी हम पर्यास कर सकते हैं कुछ ऐसा चोटा सा कमरा बना दे चले मेडिटिशन रूप उसके अंदर कर दिखाती है और उपर चट देखोगे अब डेनियों पर कास दा लख खा है और इसके ऊपर अगर आदेखोगे तो कास कास असरत नेकल तरपाल भी ओऊपर पाणी अंदर मी जाएगा तो पहले नीचे लखड़ी हो गी हरना लखड़ी का फ्रेम हो गया नीचे पहर कास होगी उपर प्र डाल दी तरपाल फीनदी एसके उपर अभी ब्याने वाल है क्या ये ना ब्याई वह आई आई अच्छा प्याँ गई अंदर से देखो वह पूरी मिट्टी है बाहर वह जो है लकडिता है अंदर से लिपाई कर रखी है तो पर निकलेते गर से किसी और काम से पहुंच किया कहीं और and credit goes to प्रिती तो अच्छी जागा पली आई तो जो बाहर प्याई आई तो अच्छी जाई से लिच है प्रोप्तल एल वह जाई आई प्रण्वी जाई आई झाल झाल